दोस्तो बिग बॉस ओटेडी सीजन 3 के घर में अगर आप पॉल मिदास के फैंस हैं तो कहीं न कहीं ये खवर आपको काफी ज़धा दुखी और काफी परिशान कर सकती है और ऐसा इसलिए क्योंकि आप सब की चहती जो पॉल मिदास है वो अब बिग बॉस की शो का हिस्सा नह नहीं रही है लगके इस कटारिया जो कि इस समय घर के बाहर वाली की बुमी का निबा रहे हैं उसके हाथ में बिग बॉस ने एक स्पेसल पावर दी थी कि बोटम टू कंटरस्टेंड मेंसे किसी एक को अभी इसी वक्त घर से वेगर करना होगा इस दुरान दोस्तो लगके इस कटारिया ने पॉल मिदास को नाम लिया और जिसके चलते पॉल मिदास घर से वेगर हो चुकी है जी यह दौस्तो गर से जाने के बाद घरवाले भी जो है काफी खुश्या मना रहे हैं क्योंकि गर के अंदर पॉल मिदास की इतनी अच्छी बांड़िंग किसी से भी नह कहीं गर के बाहर भी काफी ज़्यदा जर्शन मनाया जा रहा है सिवाई पॉलमी के फैंस के जी हैं दोस्तो इस समय जो है पॉलमी दास गर से बेगर हो चुकी है यह अब भी की सबसे बड़ी ख़बर है दरसल आज मिडवी के एविक्षिन का एक टास्क हुआ था जिसमें की बिग बॉस ने घर के नॉमिनेटेड छे कंटेस्टेंड में से तीन के नाम बता दिये थे कि तीन में जो बॉटम में है वो है चंदरिका, पॉलमी और मुनिशा कटवानी इन तीनों के लिए वोटिंग लाइन्स चालू करवाई गई थी जिसके बाद यहाँ पर पॉलमी दास को सबसे कम वोट मिले थे और इसके अलबा मुनिशा जो की टॉप टू में शामिल हुई थी बॉटम में इस दुरान यहाँ पर जो है लोकेस कटारिया ने अपनी दोस्ट को बचा लिया और साथ यसाथ पॉलमी दास को घर से वेगर कर दिया फिलाल क्या के ना चाहेंगे पॉलमी के मिडवी के एविक्शन के बारे में आप अपनी राए हमें कॉमेंट करके बताएं लेटेस्ट अपडेट्स के लिए चैनल को सब्सक्राइब किजिए ताकि हर अपडेट आप तक पहुंचे सबसे भेलें